ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं, बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं, जिसमें कि लोग ये परेशानी बता रहे हैं कि उनका जो धंधा है उसको बांध दिया गया है। कुछ महीने, कुछ साल पहले बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा था और एकदम से जो है वो सड़क पर आ गए हैं। तो इन सब की रिक्वेस्ट को देखते हुए मैं आज एक ऐसा तंत्र आपको बताऊंगा जिससे कि माँ भगवती की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। इसके लिए आपको कुछ ऐसा सामान चाहिए होगा जो कि आप अपने किचन से ही ले सकते हैं। इसमें आपको एक भोजपत्र भी चाहिए होगा। उस पर आपको लिखना है श्री, बड़े अक्षरों में लाल चंदन से, अनार की कलम से, और नीचे लिख देना है नमः कोमल वासनी स्वाहा। बड़ा सा श्री बनाइएगा और नीचे लिखिए नमः कमल वासनी स्वाहा। इसके बाद आपको कुछ ऐसी औषधि चाहिए होंगी जो कि आपको आपके किचन से ही मिल जाएगी। आपको क्या करना है, सात काली मिर्च लेनी है, सात काली मिर्च, दो इलायची और जो साबुत हल्दी होती है उसकी सात गांठ, ये आप अपने किचन से ले लीजिए। अगर ना हो तो आप बाज़ार से भी ले सकते हैं। इसके बाद जो है आपको भोजपत्र में ये सारा जो सामग्री है इसको लपेट लेना है और इसको एक मटके में, जो मिट्टी का बर्तन होता है उसमें आपको रख लेना है। कोई भी मिट्टी का बर्तन हो उसमें आप इसको रख सकते हैं और लाल कपड़े से लपेट कर इसको अपने जो आपकी शॉप का एंट्रेंस है या फिर आपके जो भी घर है उसका जो एंट्रेंस है वहाँ पर आप इसको लाल कपड़े में पीले धागे से बांध कर लटका सकते हैं कहीं पर भी। लेकिन इसको लटकाते हुए आपको एक चीज़ ध्यान में जो रखनी है वो ये है कि जब भी कोई आपकी शॉप में एंटर करे तो उसकी नज़र इस पे ज़रूर पड़े। जब कोई भी अंदर प्रवेश करे तो उसके सामने ये दिखना चाहिए, जिससे कि कोई भी अगर बुरी शक्ति भीतर आने की कोशिश करेगी तो वहीं से ही वापस हो जाएगी और आपका जो धंधा है वो पहले से भी कहीं ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। अगर इसके बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।